नमस्कार दोस्तों, Healthy Indian Rasoi में आपका बहुत स्वागत है। आम का मौसम आए और हमको चटपटा आम खाने को मिले तो कितना मज़ा आता है। तो लौंजी सबसे बेस्ट है इस समय बनाना, क्योंकि आम का सीज़न अभी शुरू ही हुआ है और आम, छोटे आम बहुत खट्टे और बढ़िया से आ रहे हैं। तो सबसे पहले आप जल्दी से आम बुलवा लीजिए और फिर बनाते हैं लौंजी। जब भी आप लौंजी के लिए आम खरीदें तो आम अच्छे साइज़ का होना चाहिए। साइज़ के साथ साथ आम फ्रेश भी हो और उसमें ज़्यादा दाग धब्बे निशान ना हो तो लौंजी अच्छी बनेगी। अगर आम ज़्यादा खट्टा है तो शुगर मात्रा थोड़ी बढ़ाएंगे और कम खट्टा है तो उसकी मात्रा थोड़ी सी कम कर देंगे। तोतापुरी आम का भी बहुत अच्छा लौंजी बनता है, उसमें आप छिलका यूज़ कर सकते हैं। पर यहाँ हमने छोटे खट्टे आम लिए हैं, इसलिए इसका छिलका हमने उतार दिया है, उनको इस तरीके से स्लाइस में काट लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लौंजी बनाना। अब हमने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, उसमें दो से तीन चम्मच आप जो ऑयल आपके पास हो ले सकते हैं। उसमें दो तीन इलायची आप तोड़ के डाल दीजिए और उसमें डालेंगे अब हम जीरा और डालेंगे हम राई दाना। ये लौंजी बहुत टेस्टी बनेगी। अब इसमें एक टीस्पून कलौंजी डाल देते हैं। कलौंजी डालने के बाद और डालिए सौंफ। सौंफ बहुत ही अच्छा स्वाद देगी और बहुत अच्छी रहेगी। और डालिए काली मिर्च आठ से दस। यहाँ पे एक किलो आम लिए हैं। एक किलो आम को हमने छिलका उतार के काट लिया है और इस तरह से स्लाइस बना ली है। इसमें डाल दीजिए छोटी चम्मच काला नमक। अब हम इसको घुमा लेंगे। तेल में आम की स्लाइसेस को अच्छे से घुमा लेंगे सब, ताकि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। और थोड़ी देर धीमी आंच पर इसको चलाते रहेंगे। दो चार मिनट तक ही इसको बस चलाना है ताकि जो पानी और छूटना हो आम से वो छूट जाए। लौंजी खाने के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है, स्वाद बढ़ जाता है खाने का। जब भी सब्जी बनाते हैं उसके साथ लौंजी खाते हैं तो बहुत मज़ा आता है। ये बहुत ही टेस्टी बनेगी, आप इसको ज़रूर घर पर ट्राई करें। अब इसमें डालेंगे आधा कप पानी। पानी को इस तरीके से फैला लेंगे और पानी में मिक्स कर लेंगे। पानी में जब अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा तो पानी में जब उबाल आए इस तरीके से, तब आप सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद आप गैस को बंद कर लीजिए। ढक्कन लगा दीजिए और आधे घंटे के लिए बंद करके रख देते हैं। तो अब आम ने अपना पानी भी छोड़ दिया है और हमने टेस्ट किया तो बहुत ही खट्टा पानी हो गया है ये, इसलिए अब इसको हम छान लेंगे। ये आधा कप पानी था जिसमें आम ने भी पानी छोड़ दिया है। तो ये खट्टा पानी निकालने के बाद हमको शुगर थोड़ी सी कम लेनी पड़ेगी। अगर हम इस पानी को भी ले लेते हैं तो शुगर की मात्रा बढ़ानी पड़ती है और इसमें थोड़ा सा कसारापन भी रह जाएगा, इसलिए इसको निकालने के लिए हमने इसको बहुत अच्छे से अब छान लिया है। मसाले एज it is इसी में ही रहेंगे।
अब आप इसमें डालेंगे लाल मिर्च खड़ी वाली। आप चार से पाँच लाल मिर्च खड़ी वाली डाल सकते हैं। और डालेंगे दो बार हमने वन फोर्थ कप इसमें gud डाला है, यानी आधा कप हम इसमें gud डाल दिया है। आधा कप gud डालने के बाद इसको मिक्स कर लीजिए। आप चाहें तो सिर्फ चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं।
अब इसमें थ्री फोर्थ कप हम चीनी डालेंगे। gud और चीनी जितना मीठा हो उसके अनुसार चीनी और gud डालना पड़ता है, इसलिए आप टेस्ट ज़रूर करें। यहाँ आंच थोड़ी तेज़ भी रख सकते हैं और इसको घुमाते भी जाइए।
आप चाहें तो पूरी चीनी इस्तेमाल करें, आप चाहें तो पूरा gud इस्तेमाल करें। इसमें हल्दी डालेंगे जो बहुत ही अच्छा कलर देगी।
छोटी आधी चम्मच हल्दी ही डालेंगे और इसी में से थोड़ा सा पानी निकाल कर, चाशनी निकाल कर थोड़ा सा केसर भिगो देंगे। अगर आपके पास केसर हो तो इस्तेमाल करें, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। केसर ऑप्शनल है। ये लौंजी झटपट तैयार हो जाएगी, तुरंत खा भी सकते हैं।
इसमें डालिए काश्मीरी लाल मिर्च जो बहुत ही अच्छा कलर देगी और इसको घुमा लीजिए। सभी चीज़ें घुमा लीजिए, बीच बीच में घुमाते रहिए और बीच में थोड़ा सा छोड़ें, ज़्यादा ना छोड़ें इसको, और थोड़ा थोड़ा बीच बीच में इस तरीके से घुमाते रहें। आंच को मीडियम रख सकते हैं, लो टू मीडियम आंच पे ही इसको पूरा पकाना है अच्छे से, जब तक अच्छे से चाशनी ना बन जाए। gud फ़ायदे वाला होता है, इसलिए हमने इसमें gud यूज़ किया है। आप चाहें तो पूरी चीनी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो पूरा gud यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमने आधा कप टोटल gud लिया है और हमने थ्री फोर्थ कप चीनी ली है।
जब भी आप लौंजी बनाएं तो आप उसको एक बार ज़रूर टेस्ट करके देखें कि उसमें खट्टापन है अगर, तो चीनी की मात्रा बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि चीनी की मात्रा खट्टेपन पर डिपेंड करती है। इसलिए क्योंकि gud कितना मीठा है आपका, चीनी कितनी मीठी है, इसलिए आप उसको टेस्ट करें ज़रूर। खट्टा मीठा लगे जब आपको और सही मात्रा में चीनी लगे तभी आप बंद करें। यहाँ जो मात्रा बताई है वो बिल्कुल सही है। एक तार की चाशनी लगभग इस तरीके से बना लीजिए। ये देखिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए, क्योंकि ठंडा होने पर ये अपने आप बाद में गाढ़ा हो ही जाता है। इसलिए लौंजी बनाते समय ध्यान रखें कि जब एक तार की चाशनी बनना शुरू हो जाए, इसका मतलब अच्छे से पक चुकी है चीनी, तो आप गैस को बंद कर दें और ठंडा जब करेंगे तो ये अपने आप गाढ़ी हो जाएगी। तो कांच के पॉट में डाल के उसको रख दें। फ्रिज में रख के ये काफ़ी दिन चल भी जाएगी। जब हम मुरब्बा बनाते हैं तो आम थोड़ा पका होना चाहिए, तो वो जल्दी ख़राब नहीं होता है। ये kachchaaam है, इसलिए आप इसका इस्तेमाल जितनी जल्दी हो सके करें। हर चीज़ फ्रेश खाना बहुत अच्छा होता है, इसलिए आप इसका इस्तेमाल टाइम से कर लें।
अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें।